Hello everyone, welcome to my channel online G.S.P.A.Divakar यहाँ देखिए हम लोग G.I.C. के एक उस टॉपिक पे यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आपको मुख्य परिक्षा में किस तरह से लिखना है उसका एक फ्लोचार्ट आपको बनाना होगा तो कैसे बनाएंगे क्योंकि जब मालेजी डाइस वर्ड में आपको लिखना होता है तो डाइस वर्ड में लिखने के लिए सिस्टेमेटिक आडर में वो चीज़ें याद नहीं रहती हो सकता है कि जैसे आपने वो टॉपिक पढ़ा हो जैसे इसमें उस्ड कड़िबंदी चक्रवात है सितोस्ड कड़िबंदी चक्रवात है उनके वीच अंतर क्या है वर्षन और उसके प्रकारों की हमलोग बात करेंगे तो यहाँ से हर बार यह मान के चलिएगा एक प्रस्न आपको निशित रूप से जैसे में मिलेगा चाहे वो देदे उस्ड कड़िबंदी चक्रवात की उत्पत्ती बिसेश्ता और बित्रण को प्रदर्शित करें या उसको ब्याख्या करें या आलोचनात्मक परिक्षण करें ठीक या इसी तरह से सीतोष्ण की जगह उस्ड की जगह सीतोष्ण कर देगा वर्सन में हम लोग बात करें तो उसमें कहादेगा कि वर्सन की प्रकारों की या ब्याख्या करें या वर्सन क्या है उसके प्रकारों को वस्पस्ट करें ठीक तो ये सारी चीजें या यह जो प्रस्ण इस पे बनेंगे 1500 वर्ड या 200 वर्ड में आसानी से बनेंगे ठीक और 50 वर्ड में जो प्रस्ण बनेंगे आपका यहां से 50 वर्ड में यह बन सकता है कि उस्ट्रकटबंदी चक्रवात क्या है ठीक, 50 सब्दों में वो बन सकता है, दूसरा सीतोर कटिबंदी चक्रवातों के बारे में दे दे या यह दे सकता है कि उस्ट कटिबंदी चक्रवातों को बिश्यों के अन्य देसों में किन नामों से जाना जाता है तो उसको बताएं तो उसके लिए आपको क्या करना पर पहले वर्ड का मैप बना के कहां पर क्या भूला जाता है उसको आप वहां पर दर्सा दीजिए आराम से आपको 50 वर्ड वाले में जो 10 नमबर दिया 10 में आपको 10 मिल जाएंगे कोई उसमें दिक्कत नहीं होगा ठीक आपको क्या करना है उस्रिकटबंदी चक्रवात की परिभासा लिखनी है ठीक तो परिभासा आनिक उसका इंट्रोडक्षन आप समझ सकते हैं जिस तरह से आप इस से लिखे आनि बंद लिख रहे हैं तो उसी तरह से पहले आप शुरुआत क्या करना देश से दे दिया प्र लिखा भी गया है उसको आप लिख दीजिए आप ये नहीं डालेगा कि परिचय या इस तरह से अब फुलो में लिखते चले जाए या यदि आपके पास समय कम है तो इस तरह से भी फुलो चार्ट आप बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं नंबर आपको पूरा मिलेगा अब दे कि निम्न चांसों के मौसम खासकर वर्सा पर ये अधिक प्रभाव डालता है यानि इसमें वर्शन पर है अधिक प्रभाव दालता है उसकेबाद देखे उतुपत्त की हम लोग बात करें तो उतुपत्त के संदर में इसका कोई असूइस परस्तितियआं है अब देखे यह जो diagram बनाए गया है इस तरह से बनाए गया है आप क्या कर सकते हैं इसको direct जो है इस तरह से लिख सकते हैं ठीक ऐसे तो यहाँ देखे कौन-कौन से business परिस्थितियां हैं जिसको उश्रक्रटमंदी चक्रवाद कहते हैं तो यहाँ देखे गृस्मकाल में पन्न होते हैं यह जब तापमान कितना होता है लगभग 27 डिग्री या उससे अधिक हो ठीक और यह कहाँ पर होते हैं महासागरों में उत्पन्न होते हैं विकास यहाँ देखे लिखा भी गया है विकास केवल गरम सागरों पर होता है या नहीं कि उस लिकड़ मंदी कहँने यानी कि उसमेख़ पन्लि चक्रवाद की उत्पति जो है यह भूमद रेखा पर नहीं होती है बलकि उसके आसपास होती बहुमद रेखा पर चुकी जीरों से पांस तक आप जानते ही हैं कि यहां तक क्या होता डोलडरम होता यह котором किसी प्रकार का चक्रवाद उत्प जो होता है उसके साथ होता है ठीक आई टी सी जेट के साथ यह होता है यह इन्य इंटर्ट्रोपिकल कर नवर्जिन जो बनता है उसी के साथ गर्मियों में उट्रिकर्डमिन चक्रवाद की उत्पत्ति होती है ठीक यह हो गए उत्पत्ति के कुछ परिष्थितियां उसके बाद देखिए अब आप देख लेते हैं बीतरनकी आप देखिए इसमें यदि आप इसको explain करेंगे या ब्याख्याइद करेंगे तो और ज्यादा वर्ड इसमें हो जाएगा पहले तो परिचे में जैसे 2500 वर्ड हमको लिखना है न तो 2500 वर्ड में परिचे आप 50 वर्ड परिकत नहीं है ठीक ये भी आपका कितना हो गया जब आप sentence बनाएंगे तो ये वर्ड लगबग इसमें भी 50 से 100 वर्ड के बीच में ये आ जाएगा ठीक ये चारो टाइप उसके बाद देखें बीतरन की अब हम लोग बात करें तो बीतरन देखें ये मुखता जो अब 5 डि डिखाओं के बीच ये उत्पन होते है ये मुख रूप से लिखा गया है कि 5 से 15 मुखита है देखें यहां पre लिखा या ना मुख़ता है ठीक टो ये आप लिख सकते हैं इसको अंडर लाइन भी कर सकते हैं उसके निचे आप ये भी लिख सकते हैं मुख रूपस ये इतने लिग्रिया च्छांसों के मद दोनों गुलार्दों में सागरों के उपर पाय जाते हैं, उत्पन होते हैं, ठीक, क्लियर हुआ, उसके बाद देखे, अब आपको बीतरण में क्या, कि उत्तरी अटलांटिक महा सागर में भी, ठीक, उत्तरी परसांत महा सागर में, दक्षडी परसांत महा सागर में, उत्तरी हिंद महा सागर में, ठीक, अब ये आपको क्या करना, यहां पर आप क्या करिए, मैप बना लीजे, इसे, लेकि मैप के लिए जरूरी नहींकि एक दम आप सही बनाएंगे, टभी सही रहेंगा, एक रफ मैप आ बना सकते हैं, जैसे यह हो गय है अब फटा फट इसमें आप इसमें डिनोट कर दीजें यहां पर बना दीजे कि जैसे है इस तरह से और यह कर दीजे कि यह उष्टर कड़े बंदी चक्रवाग आपका यहां हो जाएगा इधर भी आपका उत्तरी प्रसांत आजाएगा ठीक तो इस तरह से आप वो ड्रा कर सकते हैं कि हाँ यह यह है तो जो एक्जामनर है जब किताब में आपकी कॉपी चिक करेगा तो अपने आप वो समझ जाएगा बीना पढ़े ही क्योंकि मैप देखे कि साल के निच्चिस समय में यानि सेप्टिमबर अक्टूबर में अलग भगाते हैं भ्रमणपतिन का क्या होता है अलग अलग होता है आकार में इसमें परयाब तंतर होते यानि इसमें छोटा चक्रवाद भी आते बड़े भी आते यह आपने देखाई होगा विभिन में आगे बढ़ते हैं और सागरों पर तीब्र गत्सिये चलते हैं निकी यहाँ पर आपको लिखना होगा तो क्या करेंगे आप कि उसकर कड़ेबंदी चक्रवात की गती सागरों में सरवाधिक होती है या महां सागरों पर ठीक केंद्र में कम वाईदाब होता है और सदैव गत्सी लिए नहीं होते हैं अत्यन्त बिनासकारी प्रकृत की होते हैं इनकी स्पीड भी आप मेंसन कर सकते हैं आगे है जब अंतर हम लोग असपस्ट करेंगे तो उसको वहाँ पे लिखा गया यहाँ पी आप लिख सकते हैं कि इतने से इतने स्पीड तक कि जो गती होगी तो उसको उसको उस्ड़ कड़ बंदी चक्रवाद कहते हैं और यह कहां कहां पे आते हैं ठीक यह बीतरण में हो जाएगा ना जब बीतरण में आप डिटेल करेंगे एक तो यह परसांद यहाँ पे आप लिखेंगे ना कि जब उस्ड़ कड़ बंदी या उत्तरी अटलांटिक मासागर कहेंगे तो यहाँ पे आने वाले चक्रवाद क्यों किस नामों से जाना जाता है ठीक जैसे हरिकेन है हरिकेन गोंजोलो भी कहा जाता है कभी-कभी तो अलग-अलग बार उसके अलग-अलग नाम होते हैं अब इसको क्या करना आपको करेंट से रिरेट कर देना है कि अभी फिलहाल जो है 2021 में या मलीजे 20 में 19 में जो भी आप को याद हो ठीक जो भी आपको याद हो आप यहाँ पे इसको कोरेलेट कर दीजे कि इस समय आने वाला ये चक्रवाद जो है ये उसकड़बंदी चक्रवाद था जो अमेरिका में या अटलांटिक महासागर के पस्चमी तटपे या पूरवी तटपे जहां भी आप को याद हो वहाँ आप लिख सकते हैं या आप इंडिया के कांटेस्ट में लिख सकते हैं कि हिंदमासागर में अक्सार आते रहते हैं उडिशा, अंद्र, प्रदेश, तमिल, नाड, विचारे बहुत प्रभावित होते हैं ठीक केवल विशेस्ता दे दिया पचास वर्ड में केवल विशेस्ता लिखिए बीत्रन को दिया और सो वर्ड में तो बीत्रन लिख सकते हैं भाइब बना दी जो बीत्रन हो जाएगा ठीक आप देखिए याप सीतोष कड़बंदी चक्रवाद है तो सेम वही चीजें फालू करनी है देखिए एक मॉडल आपको यह प्रस्तुत किया जा रहा है कि आपको इस तरह से लिखना है देखिए परिभासा उश्री कड़बंदी चक्रवाद के आपको क्या करना परिभासा याने इसके बारे में दो-चार लाइन यहां लेख सकते है कि मद्यच्छांस ओपर निर्मित वाई बिच्छोपों के केंदर में कम दाब वह बाहर अधिक दाब होता है तो यही ही आपका होता है ठीक अब यहाँ पर देखिए क्या है मद्यच्छांस आकार क्या होता है इनका गूलाकार अंडाकार या वेच के आकार का किसी भी रूप में आप ये भी कर सकते हैं ठीक उत्पत्ति देखिए अनेक सिध्धान्त हैं जिसके प्रमुख वातागर सिध्धान्त बरगरान बगरा का है वातागर सिध्धान्त आप इसमें लिख दीजे फंडी से इन बरगरान ने कुछ प्रमुक सिध्धान्द दिये हैं, अब आप उन सिध्धान्तों पर मत जाएगा पूरी तरह से, बस आपको क्या करना, यहाँ पे सिध्धान्तों का इंट्रडक्शन देना, यह परिचे कराना है, ताकि यह लगे कि हाँ आप जानते हैं कि किस इस वज़े से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है, जबकि उष्ड कड़ेबंदी चक्रवात में ऐसा कुछ नहीं है, यह आप देखें यह अच्छा क्रमिक अवस्थाओं में बिक्सित होता है, अब यह उन अवस्थाओं को आप लिख दीजे, किनकी अवस्थाओं से यह इस ताओं में देखें, इनसे वर्षा धीरे धीरे परंतो लंबे समय तक होती है, इसी तरह से उष्ड कड़ेबंदी चक्रवात से देखें, तेज वर्षा होती है, इसमें क्या होता है, इसमें धीरे धीरे वर्षा होती है, लेकिन ज्यादा समय के लिए होती है, इनके आने पर तापमान क्या होता है बढ़ जाता है आकार में ये गूला कार और गूला कार होते हैं मद्य में निउन्दाव होता है आकार में ये अधिक बिस्तित होते हैं गर्मियों में इनकी गती 32 किलो मीटर प्रति घंटा से लेके सर्दियों में 48 के आसपास होती है ठीक इनकी इतनी ही गती होती है अब बीतरण के हम लोग बात करें बीतरण दोनों गुलार्दे में होता है अब यहां पर मैप भी बनाया देखिए मध्य च्छांसों की बात की गई न तो यहां पर देखिए इधर और यहां पर आपका इधर 30-60 अब मान सकते हैं उत्तरी गुलार्द के में बात करें तो उत्तरी गुलार्द में या उत्तरी अमेरिका के उत्तर पूर्वी तटी भाग के पास उत्पन नोकर पच्छुआ पौनों के साथ चलते हुए मध्य यूरूप में यह पहुंच जाती है कहां कहां किन देशों में पाया जाता है ठीक उसके बाद यहां पर देखें इन दोनों में अंतर अंतर आपको किन किन चीजों पर असपस्ट करना यह भी देख लीजे अगर देखें जब आप मेंस में लिखिए गा तो सबसे पहले आपको क्या करना है वो चीजे हमने बताया कि क्या उस्ड कड़िवंद्ज चक्रवात में आप परिवासा उसके बात क्या करेंगे उत्पत्ति बित्रण उसमें वायू का बेग कितना है कितने समयावदी के आता है जानकारी के सोर्स क्या है इनको आप फोकस कर लिजे और इसी को उसमें मेंसन कर देजे आपका कोई टॉपिक छोटने वाला नहीं है अब देखे अंतरों की बात करें दोनों में तो यह कहा होता है जली भाग पर केवल यह उत्पन होते है उस्ड कड़िवंद्दी चक्रवात सीतोष क्या है यह जल अस्थल दोनों पे ठीक उस्ड कड़िवंद्दी चक्रवात तट से तकराकर कमजोर हो जाते हैं लेकिन यह क्या होता है आंतरी भागों तक प्रभावी होता है ठीक जब अंतर लिखना होगा तो ऐसे ही आपको लिखना होगा समदाव रेखाएं क्या होती यहाँ पे गूलाकार होती है जबकि सीतोष कड़िवंद्दी चक्रवात में वी अकार की होती है दाप्रमरता इसकी तीब्र होती है यहाँ पे क्या है दाप्रमरता हलकी होती है वाई बेग यहाँ बहुत तीब्र होता है कि इसका वेग इतना होता है और वाई वेग यहाँ पे देखे स्वामान ने मान लिजी कि एक आपका डाई सोवर्ड में दे दिया कि उस्रिकडवंदी चक्रवात की उत्पत्ति, बित्रण और विसेस्ताओं को असपस्ट कीजी और वहीं सोवर्ड में आपका दे दिया कि उस्रिकडवंदी चक्रवात और सितोच कडवंदी चक्रवात में अंतर असपस्ट कीजी ठीक, आप चुकी आपको एक ही पेपर में दोनों परस्ट मिल गए तो उसी लिए ये कि कुछ ऐसे टॉपिक या कुछ ऐसी पॉइंट्स जो है आप अंतर में लिखिए जो उस धाईस ओवर्ड में जो आपने लिखा उससे अलग हो तो इसी लिए यहाँ पे अलग किया गया उसमें आपको बेग नहीं मिला कि 120 किलो मीटर प्रति गंटा से 800 तक यह उस्रिकड़िवंदी चक्रवात होता और यह आपका सामान नहीं होता 32 से 48 ठीक इसका विस्तार छेतर कम होता जबकि सीतोस कड़िवंदी चक्रवात का विसाल छेतर विस्तरित होता है उस रिकड़े बंदी चक्रवात प्राया पूर से पस्चिम इनकी दिसा होती है जबकि ये पस्चिम से पूर्व चलते हैं उस रिकड़े बंदी चक्रवात में भीसड़ और मुसलाधार वर्सा होती है ये इसकी एक विसेष्टा भी है उस विसेष्टा में आप इसको भी इंकलूट कर सकते हैं जबकि उस रिकड़े बंदी चक्रवात में क्या होता ये वर्सा यहाँ पे धीरे-धीरे होती है बहुचार के रूप में यहाँ पर वर्सा पाई जाती लेकिन वो धीरे-धीरे कई दिनों तक होती है यहाँ देखे दिखाया कि वर्सा कुछ घंटों तक चलती है यहाँ पर वर्सा कई दिनों तक चलती है यहाँ पर तीबर वर्सा होती है, मुसलाधार होती है यहां पर slow होती है ठीक बहुचार के रूप में उसके बाद देखे वर्सा के निश्ची समय में यह उत्पन होते हैं यानि सेप्टिमबर अक्टूबर के आसपास और यहां भी देखे अपने मार्ग में यह साल भर उत्पन होते हैं उस्टोष कड़बंदी चक्रवाद और उस्टोष कड़बंदी चक्रवाद में वातागर की अनुपस्तिती होती है यह वातागर नहीं पाया जाते हैं जो उस्टोष कड़बंदी चक्रवाद क्या है यह वातागरों से ही उत्पन होता है ठीक सीत या घर्मो उस्टोष वाता और आप दिखते हैं कि भारती मौसमद विभाग जो है जव चानकारी देता है उस लिखते हैं इसा लगबग घलत ही रहा है वो केवल NASA के द्वारा फिर या World Metrological Organization जो है 20 मौसम संगठन उसकी जो जानकारी है फिर उसी को फालो करता है ठीक तो ये टोटल क्या रहा है अंतर रहा है ठीक तो यहां से जैसे हमने 14 अंतर गिना है माल जी आपको 200 ओवर्ड में लिखने के लिए ये आ गया तो ये जो एक एक लाइन यहां पे लिखा गया है इसको आप थोड़ा डिटिल भी अराम से कर ले जाएंगे ठीक तो ये हो गया उस्र कड़े बंदी सीतोश कड़े बंदी चक्रवात में अंतर अब यहां पे देखे वर्षण है प्रेसिपिटेशन तो वर्षण में आपको क्या करना है सबसे पहले उसकी परिवासा लिखनी है जैसे उसमें आपने किया वैसे इसमें भी तो यहां पे देखे क्या लिखा है कि जलवास्प का संगनी तरूप जो धरातल पर गिरता है संगनन हे तो आर्था ग्राही नाभिक का होना भी आउस्यक है यही आपका संपूर इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं वर्षन कहते हैं यानि जलवास्व का संगनित रूप में जो धरातल पर गिरता है संगनित रूप जो धरातल पर गिरता है उसी को क्या बोलते है वर्सा कहते है और ये संपूर जो प्रक्रिया होती है उसको क्या बोलते है वर्सन कहते है आप समझेगा कि वर्सा और वर्सन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है वर्सा यानि जो बूध हमें प्राप्त होती है धरातल को उसको हम क्या करते हैं वर्सा कहते हैं लेकिन जो प्रक्रिया यानि जो प्रोसेस इसके पीछे वर्क करता है कि पहले वास्पन हुआ यानि वास्पी करण हुआ फिर उसका संगनन हुआ फिर वो संगनित हो के जलकी पूंध के आम लोग बात करने, तो क्या हो जायगा, रिन्फाल हो जायगा, ठीक, अब देखे, यहाँ पर, जिस तरह से आप से वहाँ प्रसंति हैं, यह दि कहते कि वर्शन क्या है, तब आपको यह पूरी प्रक्रिया को define करना होगा, ठीक, अब देखिए आपको कहा करना प्रकार लिखना है प्रकार में हमने क्या लिखा हिम ब्रिस्टी यहां पर देखे थोड़ा सा rough type का लिखा गया क्योंकि थोड़ा सा तीज यहां पर लिखा गया इसलिए लेकिन आपको असपस टूप से यहां पर दिख रहा होगा ठीक, आप इसमें अपनी तरफ से भी चीज़ें आइड कर सकते हैं या इसमें जो चीज़ें आपको लगे कि ये नहीं आइड होना चाहिए उसके अलावा भी, यानि कि एक मॉडल यहां पर प्रस्तुत किया गया है आप अपने एकोर्डिंग लिख सकते हैं, ठीक हिमबिस्टी, यानि स्नोफॉल, कि जब वाय में उपस्ती जलभाज का संगनन हिमांग से कम हो जाता, कि क्या होगा उसको स्नोफॉल बोलते हैं, और सलीट किसे कहते हैं यानी वर्सा की बूधों के जमने या हिमकनों के पिगल कर पुना जमने से होने वाली वर्सा यहनी कि वर्सा की बूध या जम जाए या जो हिमकण है वो एक बार पिघल जाए पिघलने के बाद क्या हो फिर से जम जाए उसके बाद जो वर्सा होती है उनके जमने से वो आपका स्लीट होता है और हेलिंग क्या होती है उला ब्रिस्ट तो जब बर्व की कड़ी या बड़ी गोलियों की बहुचार हो तो इसके आलावा भी आप जोगरिफकल वर्ड भी यूज कर सकते हैं तो कोशी से ही करेगा अपने सब्दों में भी अगर आप लिखिये तो उसमें कुछ भावगोलिक सब्दावलियों का प्रियोग निश्चित रूप से करिएगा इससे थोड़ा आंसर आपका क्या होगा एफेक्टिव होगा क्योंकि लगेगा कि हाँ आप भावगोल भी से क यही छात्रा है क्योंकि जनरल स्टडीज में भी आप जानते हैं वर्सन पढ़ाया जाता है तो यह न लगे कि आप जो है ऐसे ही लिखे हैं तो यहां देखें जलवरिस्ट या रिनफाल और इसी रिनफाल के तीन टाइप है एक आपका संबहनी प्रकार का दूसरा परवती और तीसरा चक्रवाती यह दिया आप से पूछे कि वर्सा के प्रकारों को भी अखेट करिए तो वर्सा के यह आपके तीन प्रकार हो गए जब वर्सन की बात करेगा तब आपका यह होगा फिर यह भी आपका इसी में आ जाएगा वर्सन में ही ठीक जलवरिस्ट में देखे संबहनी वर्षा तो संबहनी वर्षा ये संबहनी घटाओं के बनने के कारण होती है और यहाँ आप देखे कापासी मेग द्वारा संबहनी वर्षा होती है भूमाद रेकी प्रदेशों में प्रतदिन होने वाली वर्षा क्या होती है संबहनी प्रकार की होती है Convectional rainfall होती है Convectional rainfall यानि संबनी वर्सा यानि कि वही आप जानना है कि वास्पी करन हुआ और ये इस तरह से गरज व चमक के साथ मुसलाधार वर्सा होती है संबनी वर्सा परवती वर्सा में क्या होता है इसमें क्या है कि जलवास पर लदे हुए जो वायुरासियां होती है ये परवत से या पठार से टकरा जाती है और उसके बाद संबनी थो जाती है और संबनी थो के क्या करती है वो वर्सा करती है यहां पर फिगर भी बना सकते हैं इसका आप figure बना सकते हैं वस्पी करण को इस तरह दिखा सकते हैं और इसमें आप ये परवत बना के और ऐसे ऐसे आप कर सकते हैं यहां पर दिखा के और उसके बाद यहां पर वर्सा के बूदे आप बना देजिए क्योंकि इधर से आया और इसलिए यह वाला ब्रिष्टी चाया प्रदेश हो जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि जो आप बहुत दूर जाने के बजाए अपने यहां पस्चमी घाट के पास देखिए पूड़े वगयरा में ठीक करनाटक में भी बिर्ष्ट चाया प्रदेश पाया जाता है मुंबई पूड़े में देखिए ठीक तो चुकि पस्चमी घाट से अरब सागर जो उटने वाले मानसून है इसी से टकरा जाता है तक चल पस्चमी मानसून और इसी के आसपास अधिक वर्षा कर देता और इधर जो बाता है तो इधर आई नहीं पाता है या उसमें जो नमी की मातरा नहीं रहती और बादल बनते नहीं है ठीक तो परवती वर्षा की बात करें तो जलवास से लदी हुई वाय या पठार या परवत से टकरा कर जब परवती वर्सा होती है उचाय के साथ-साथ वर्सा के मात्रा में यहां पर बढ़ उत्री देखी जाती है परवत से दूर जाने पर वर्सा के मात्रा में कमी होती है ठीक क्योंकि परवत के नस्दिक जो वर्सा होगी उसी वहाँ पे जादा होगा लेकिन यहां पर हम मापेंगे तो यहां पर इसके पेक्षा कम होगी ठीक तो अधिकांस जो वर्सा होती है विसमें वो सरवादिक प्रकार की जो वर्सा होती है अधिकांस था वो परवती वर्सा होती है ठीक क्लियर हुआ अगला दिखे चक्रवाती वर्सा तो चक्रवातों के कारण जो होने वाली वर्सा होती है वो चक्रवाती वर्सा होती है चाहे सीतोस्ट कड़बंदी या उस्ड कड़बंदी चक्रवात से जो होने वाली वर्सा होती है वो आपका चक्रवाती वर्सा होती है आप देखे लिखा भी गया उस्ड इवंग सीतोस्ट चक्रवात से होने वाली वर्षा उस्ड से तीब्र वा सीतोस्ट से फुहारों के रूपन होती है तो वही अभी आपने पढ़ाई है जस्ट उपर कि उस्ड कड़िवंदी चक्रवाद से तीब्र और मुसलाधार वर्षा होती है जबकि सीतोस्ड कड़िवंदी चक्रवाद से फुहारों या बहुचार के रूप में वर्षा प्राप्त होती है जो लंबे समय तक होती है जब कि उस्ट रकड़ी बंदी चक्रवात से होने वाले वर्षा सौर्ड टर्म के लिए लेकिन बहुत ती ब्रगति और भीसर मुसलाधार वर्षा होती है क्लियर हुआ ठीक तो यहां पर भी इसका आप फीगर बना लीजिएगा बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक तो यह पूरा आपका यह रहा कि आज का कि किस तरह से यह आप मेंस में लिखेंगे इसकी फार्मेटिंग क्या है इसी तरह से आपको सारे योनिट पढ़ाए जा चाहते हैं तो आप लोग यहां पर जॉइन कर सकते हैं इस नमबर पर वटसप करके ठीक 8318 10 11 238 तो इस नमबर पर आप वटसप करेंगे तो इस पर क्या है कि हम लोग पूरा एक तो आपको combined paper मिलेगा जैसे combined paper के बाद आपको क्या होगा unit wise उसमें set भी कराए जाएगे इस तरह से आपको present बना दिये जाएगे formatting आपको कर दी जाएगी ठीक और आपको present दिये जाएगा आप उसमें present लिख के अपना answer submit करिये गुरूप में और आपके answer को check भी किया जाएगा आपको व्यक्तिकेत रूप से यदि कोई कमी आप में दिखती है तो उसको बता दिया जाएगा यहाँ पे आपको सुधार किया हो सकता है और maximum लोग ज़्यादा तर लोग सही ही लिख रहे हैं आपको जहां से भी मिले चाहे आप किसी किताब में देख के लिखे कैसे भी लिखे क्योंकि जब आप लिखेंगे तो practice बनेगी और अगर आप एक unit से बनने वाले सभी प्रस्न attempt कर लेते हैं खुझ से प्रस्न बनाईए खुझ से सालू करिए जब आप यह कर लेंगे तो आपको confidence आजाएगा और उसे related प्रस्न एक्जाम में आएगा ही क्योंकि उसी unit से पूछा जाना है तो जब वो आएगा तो आपको सूचना नहीं पड़ेगा यदि आप practice कियें तो direct आप उसको लेख सकते हैं तो बस इसमें इतना ही उमीद है आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा और अपने मित्रों तक share करना मत भूले क्योंकि इधर देखिए आपका GIC मेंस आप लोगों के लिए अच्छी opportunity भी है क्योंकि मौका भी है इधर आपका फरवरी में आपका एक्जाम है छे फरवरी को और maximum आपने पड़ लिया है जहता तरलोग आप देखे रहें PGT या TGT में हो चुके हैं अभी hire का result आजाएगा आपका almost 10 के आसपास तक तो जिनका hire में interview होगा तो वो उधर लग जाएंगे तो यानि कि जिनका hire में नहीं होता है कि वल जिनका GIC में हो पाता है तो उनके लिए और अच्छी opportunity हो जाएगी और अच्छा मौका हो जाएगा वो इधर ज्यादा practice कर पाएंगे क्योंकि जब जो hire में interview देंगे तो interview लगेगा तो उधर थोड़ा सा disturbance होगा ही तो आप एक फार्मेटिंग ऐसे पूरे unit का सभी प्रसन जो आप देखिए उसको इसी तरह से फार्मेट बनाईए तो इस वीडियो में इतना ही thanks for watching